आप देख रहे हैं समाचार एजनसी एफ इंडिया में साइन नियूज अब भूल आपको उड़ती हुई दिख रही होगी ठोड़ा बहुत यहाँ पर पानी भी आपको दिख रहा होगा अलका फूल का पानी यहां पर डला हुआ यहां जो आज हम आपको देखाने जा रहे हैं सबसे महफ़ूल बात हमारे पीछे जवल्कुर जाने वाला रास्ता है और हमारे पीछे अगर आप यहां से देखेंगे, तो गिट्टी के धेर लगे हुए हैं, लगभग 12 से 15 या 20 के लगभग धेर हैं, सड़क यहां एक 5-7 फिट आगे से सड़क एकांगी कर दी गई है, एक ही सड़क है, इस तरह बाली सड़क पर काम चल रहा है, सबसे बड़ी बात, जो आज हम आपको दिखाना चाहे रहे हैं, आप दिखाने जा रहे हैं, कि इस सड़क के इस हिस्से में यहां पर कहीं भी विचलन मार्ग डाइवर्शन कुछ भी नहीं लिखा हुआ, ठेकेदार पूरी तरह मनमानी पर वतारू है, एक सो नौ करोर रुपे की यह सड़क बन रही है, एक सो नौ करोर रुपे की, मद्यप्रदेश सड़क लिकास निगम MPRDC के द्वारा इस सड़क का निर्मान कराया जा रहा है, और कहीं पर भी कोई संकेतक नहीं लगा हुआ है, विचलन मार्ग, डाइवर्टेड डाइवर्शन है, या एक ही मार्ग का उप्योग हो रहा है, रात के समय, चो कि यहां पर आप देख सकते हैं, कहीं कोई स्ट्रीट लाइट भी नहीं है, ऐसी इस्थिती में, अगर यह दे यहां पर इनके द्वारा, ठेके दावर के द्वारा कुछ भी नहीं लगाया गया है, दो सांसद हैं, एक मंडला के सांसद फग्गन सिंग को लस्ते और दूसरे बाला घाट के सांसद हैं, भारती पारधी, भारती पारधी का यह संसदी छेतर है, इसके अलावा चार विधा जिनका नाम है रजनीश सिंग विपक्ष में हैं उन्हें आवाज बुलंद करनी चाहिए पर वे भी इस मामले में मौन ही अक्तियार करके रखते हैं मार्ती जन्ता पार्टी के दो विदायक हैं एक विदायक पर खाट के कमल मस्कोले हैं और दूसरे विदायक सिवनी के दिनेश राय का विदान सबाद शेतर का मुख्याला है सिवनी और सिवनी में M.P.R.D.C. के दोरा एक करूर नौ लाख रुपे की सड़क बनाई जा रही है इस सड़क को आप देख सकते हैं इस सड़क में लगातार विसंगतियों अनिमित्ताओं को हम उजावर करते आए हैं हमारा कहना यही है कि विकास होना चाहिए निश्चित तोर पर विकास होना चाहिए और विकास में जब टेंडर दिया जाता है निविदा दी जाती किसी ठ वेकिदार को काम दिया जाता तो उस काम को जो निविदा की शर्थ हैं उन का पालन कराया जाना चाहिए सावधानी के लिए यहाँ पर बोर्ड लगे होना चाहिए कोई भी वहां अगर तेज-गति से आता है और सीदह आकर गिट्टी में जाकर टकरा भी सकता है इस बात की परवा किसी को भी नजर नहीं आ रहे हैं यहां कोई भी इस मामले में बोलने को तयार नहीं हम आपको आगे लेकर चलते हैं यहां से अगर हम आगे आपको लेकर चल रहे हैं देखिए यहां कुछ पानी आपको दिख रहा होगा थोड़ा बहुत पानी यहां पड़ा हुआ दिख रहा है पर पानी बहुत ज़्यादा यहां पर डला हुआ आपको नजर नहीं आएगा यह अब हम आपको करीब से दिखाते हैं यह देखे यहां पर मट्टी पर डली हुई है कहीं कोई संके तक आपको नहीं दिख रहे होंगे कहीं भी कोई ऐसे संके तक नहीं और इस सड़क पर अगर आप देखेंगे तो वहां से एक बस आ रहे हैं और ये बस देखेंगे यहां देखें तो ये बस यहां पर रुके हुए यातायात कुल इसको मानो इससे कोई सरोकार नहीं है ये गिट्टियां पड़े होई हैं हम आपको और आगे लेकर चलते हैं दिखाते हैं गिट्टियां अगर आप करीब से दिखे ये गिट्टि यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंद्रा, सुदा 21 लेर गिट्टियों के आपको यहाँ पर पड़े हुए दिख रहे होंगे जहां हम यहाँ चल रहे हैं, अगर आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ बिल्कुल भी पानी नहीं डला हुआ है शायद फुटबाद बन रहा है, क्या बन रहा है, यह कहना तो वह सा मुश्किल है पत्टियों को हम दिखाते हैं, यह देखिए पत्टियों पर डस्ट जमी हुई, साफ तौर पर दिख रही होगी स्टीमेटा प्रभावित हो रहा है, पत्टियां, पेड जो हैं पत्टियों के जरिये सांस लेते हैं यह हमने बच्पन से ही पढ़ा है, और यह देखिए, यहाँ पर भी अगर आप करीब से दिखाईए यह देखिए, यह इस बात की चुगली कर रही है, कि यहाँ बिना पानी डाले ही लोगों के स्वास्त के साथ खिलवार यहाँ पकिया जा रहा है, यह नाला एक देख रहे हैं, जिसमें बहुत से आपको पेड पौधे यहाँ दिखाई दे रहे होंगे, और यहाँ से अगर हम नीचे आते हैं जेसी भी हमारे पीछे चल रही है और जो जेसी भी यहाँ पर चलती हुई दिख रही है, उससे भी जो पेड या सफाई चल रही है, उस सफाई से करने से बहुत धूल उड़ती हुई दिख रही होगी हम यहाँ पर एक बार आपको दिखाते हैं, सिवनी तरफ करना जा रहा है, गिटियां यहाँ पर रखे हुई है, और यहाँ अगर आप उस किनारे से यहाँ तक दिखाएं पूरा, उस किनारे से लेकर आप यहाँ तक आईएगा और देखिए यहाँ पर कहीं सड़क निर्मा हो रहा है, कहीं कोई चूने से पुती बोरियां रखी दिख रही हो, कहीं कोई स्ट्रिप दिख रही हो सुरकशा के लिहाँ से, तो यहाँ कुछ भी नहीं है, चला मुख्याले की सीमा, नगरपाली का परिशत की सीमा यहाँ तक है, और जहाँ तक सीमा है, शहर के अंदर का ह यहां चार से पाँच स्कूल है जब यहां बच्चे जाते हैं गिट्टियां गोल गोल गिट्टियां है इन गिट्टियों पर उचटती हैं गिट्टियां हम हमेशा से यह बात कहते आए हैं गिट्टी उचट रही है विकास हो रहा है धूल उड़ रही है विकास हो रहा है लो लोगों को लग रही है, लोग घैल हो रहे हैं, लोग गिर रहे हैं, विकास हो रहा है। ये विकास सीवनी में चल रहा है इस तरह का विकास अधिकारियों के द्वारा साथ या आठ दिन का नोटिस दिया गया उस आठ दिन तक लोग जब धूल फांकेंगे उसका क्या होना ये चाहिए था कि हमारी नजरों में हो सकता है हम इस मामले में गलत हो पर होना ये चाहिए था कि प्रशाशन को MPRDC के अधिकारियों को जवाब तलब करना था आठ दिन का समय देना उचित है देना चाहिए पर उन आठ दिनों तक यहां परियाप्त पानी की सिचाई हो रही है या नहीं हो रही है हम फिर से वही बात कहेंगे आठ दिनों तक जब तक MPRDC या ठेकेदार के दोरा जवाब दिया जाता है तब तक यहां पर पानी की परियाप्त सिचाई हो रही है या नहीं हो रही है इस बारे में निर्देश दिये जाने चाहिए से MPRDC के के दोरा जिस तरह जहां पर बिना सिचाई के अभी फिलहाल तो आपको पानी दिखाई दे रहा होगा जला मुक्याल है कि आस पास कुछ दूरी तक पानी के टेंकर चलते हैं खाना पूर्ती होती है पर जला प्रिशाशन को चाहिए था MPRDC के अथिकारी को पाबंद किया जाता के जब तक जवाब दिया जाएगा तब तक पानी की सिचाई पर यहाप तो हो रही है तरह नहीं हो रही है सुबह शाम दोपार तीन बार हो रही है या नही रही है उसके वीडियोंज बनाकर प्रशाशन को दिये जाएं ठेकेदार की गूद में MPRDC के सुत्रों ने समाचार एजिंसी अफ इंडिया को ये बात भी बदाई कि ठेकेदार की गूद में अधिकारी बैठे नजर आ रहे है MPRDC के और देख सकते हैं ये बस भी जा रही है इस बस से भी उरती धूद की गड़े होगी किस तरह का विकास हो रहा है यहां MPRDC का कुई भी अधिकारी आपको नजर नहीं आहा हूए तकनीकी कर्मेशारी कोई भी नजर not नहीं आ रहा हूए सीवनी तरफ का हिस्सा कोई सुरक्षा के उपाय ठेकेदार के द्वारा नहीं किये गए है MPRDC के अधिकारी करमशारी यहां नहीं है ठेकेदार पूरी तरह मनमानी पर उतारू है सीवनी के दो सांसद चाहर पिधायक पूरी तरह मौन है जलादिकारी संस्कृति जैन आपके कारियाले से महज एक क्लिमीटर दूर है एक बार आकर देखिए आप स्वयम पाएंगे आपको खुद को लगेगा कि यहां पर जो भी हो रहा है वो नियमांसार नहीं हो रहा है तब देर किस भात की अगर MPRDC यह देखिए अगर आपको उस तरफ दिखाईए तो वो जो पेड़ गिर रहा है पेड़ गिरते जो जाडियां हट रही है जाडियों से उठती हुई धूल आपको वहां इस पस तोर पर आपको दिखाई दे रही होगी आई है हम आपको लेकर चलते हैं धूल पूरी किस कदर यहां उड़ती हुई देख रही है आप देख सकते हैं किस कदर धूल उड़ रही है खंबों पर से जो लाइट आगे आई है वो भी यहां पर आप देख सकते हैं कि जो खंबे हैं उन खंबों को यहां उन खंबों को टेंपरेरी लगाया गया है क्या गवस्था है यह क्या कहा जाएगा इसको दूल आपको यह बात की घोतक है कि यहां पर ठेकेदार की मनमानी लगातार जारी रही होना यह चाहिए था हम यह बता रहे थे होना यह चाहिए था इसमें के प्रशाशन जिला प्रशाशन को चाहिए था MPRDC के अधिकारी जो जिम्मेदार हैं उनकी वेतन व्रद्धियां रोकने का प्रस्ताव मुख्याले को भीजना था जो भी यहां पर लोगों को परेशानी हो रही है उस परेशानी से निपटने के लिए जो भी उपाय प्रशाशन के द्वारा किये जाते प्रशाशन चाहे तो खुद इस पर पानी की सिचाई करवाए और उसके पैसे ठेकेदार से वसूल करवाए देखा जाए तो दिनेश राय सीवनी के विधायक यह उनका विधान सवाचेतर का हिस्सा है भारती पारधी सांसद पालागाट के उनके लोकसरवाचेतर का हिस्सा है उन्हें प्रशाशन को ये बात करने के लिए बात्ध्य करना चाहिए था क्योंकि सिवनी के लोगों ने बहुत भरोसे के साथ इन सभी को चुना है समाचार एजनसी आफ इंद्या की साही ने उद में लिम्टी की लाल 10 के 676 वे अपीसोड फिड़ाल है अगर आपको समाचार एजनसी आफ इंद्या की साही ने लाल 10 की लाल 10 पसंद आ रहा ही हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जलूर करें साथ ही नीची कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि ये आपको कैसे लग रहे और आप क्या देखना चाहते हैं समाचार एजनसी आफ इंडिया के सहियों की अखलेश दुबे के साथ लिम्टी की लाल टैन का 677 सब्सक्राइब लेकर पहुत जल्द हमाजे रहोंगे फिलाल आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे चैहिंद सब्सक्राइब के सुब़ सुब ब creator सब्सक्राइब के सुब के दुब के 35by 6 सब्सक्राइब構 रहाब भी